कि गरीबों के बारे में बीजेपी सोचती है, ऐसा हमेशा हमारे मोदी साहब कहते हैं। अरे गरीबों को सोचने वाले तीन काले कानून किसानों के आपने लाया और लाकर फिर वापस लिया। हमने सब पार्लियामेंट में जद्दोजहद की, लेकिन उन्होंने उस वक्त वापस नहीं लिया। जब दिल्ली के बॉर्डर पर किसान लाखों की संख्या में वहाँ बैठे, तब वो तीन काले कानून वापस लिए। और हम हमेशा बोलते हैं कि मोदी साहब कभी सच नहीं बोलते, बीजेपी कभी सच नहीं बोलती, और उनके भाई केसीआर भी कभी सच नहीं बोलते। ये तो हम पहले से कह रहे हैं। मैं उदाहरण पे कहता हूँ, आपको मालूम है, फिर भी मैं याद दिलाता हूँ। मोदी ने कहा, क्या कहा कि मुझे वोट दो, मुझे सरकार में लाओ, हर एक को पंद्रह पंद्रह लाख दे तुम बोले। दिए पंद्रह लाख? नहीं दिए। तो वो झूठ बोल रहे हैं क्या आप लोग लेके झूठ बोल रहे हैं? वो झूठ बोल रहा है। भाई उसने ये कहा कि दो करोड़ नौकरियाँ युवकों को पूरे हिंदुस्तान में दूँगा बोले। तेलंगाना में मिला दो करोड़ नौकरियों में से कुछ बोलता है, तुम नहीं बोलते। ये कैसा? मैं समझता हूँ खास करके पूरे नौकरियाँ केसीआर के पास गए होंगे, इसीलिए ये। तीसरी बात उसने कहा कि किसानों की आमदनी हम डबल करेंगे। बोला नहीं बोला? दो गुना करेंगे बोले। हुआ आपका? नहीं हुआ। तो ये भी झूठ है। तो झूठ क्या मोदी बोल रहे हैं, क्या कांग्रेस वाले बोल रहे हैं? आप बोलिए।